छे साल में आर्डी और एफडी का पैसा दुगना करने का लालज देकर चिट फॉंड कमपनी सेंक्डू लोगों के 6 करोड रुपे को लेकर फरार हो गई है सुजानपुर में बश 2009 में संचालित निजी कमपनी का अधिकारी पैसे लेकर रफू चक्कर हो गया है अधिकारी के खिलाब फुलिस थाना सुजानपुर में एक पीरित उब्भुकता ने मामरा दर्स करवाया है पुलिस अब कमपनी के अफसर की तलाशी में जुड़ गई है जिला मुख्यले हम इरपुर में कमपनी की ब्रांच एक साल पहले ही बंद हो चुकी है उलेकनिया है कि एफटी पर ब्यास दर ग्यारा फिस्ती थी शुरू में कमपनी ने कुछ लोगों को लाब दिये जिस से लालच में आकर के लोग कमपनी से जुड़ के पीडिस संजीव कुमार पुतर प्रकाशन निवासी बिरसाई आलमपूर ने शिकायत में कहा है कि उनकी तरह सेंक्लों लोगों ने जिन्दगी भर की पूंसी लगाई है कमपनी का अधिकारी रविंदर कुमार सभी के करोडर पे लेकर फरार है अधरिक्त पुलिस अधिक्शे कहमेरपूर बलवीर सिंग का कहना है कि पुलिस ने मामला दर्स कर अगामी कारवाही शुरू कर दी है अरोपी की धरपकड के लिए प्रियास तेज़ कर दिये के हैं आपके चैनल के मार देमसे हम आम जनता को इस तरीक्ये के पर लोगन में नहीं आना चाहिए और जहां तक पैसा कहीं पर इनवेड़ करने की बात आते हैं तो हमें सारी चीज़ों को ध्यान में रखे ही इन्वेस्टमेंट पैसों को लेके करनी चाहिए और आसे एक इसी भी कमपनी पर इस तरीके से हमें भरोसा नहीं करना चाहिए हमारे पास इसे नेशनलाइज़ट बैंक है जाहिए वो प्राइवेट सेक्टर चाहिए सरगालिश उसमें सेक्टर के हैं जो रिप्यूटेड बैंक से उन्ही में वो अपना पैसा इन्वेस्ट करें और इस तरीके से जो कंपनी जदा इंट्रेस्ट का प्रलोब हैं देती हैं लालच देत और जो भी इसमें best possible होगा पुलिस करेंगे